Welcome back to our YouTube channel. आज इस वीडियो में द्वित्व व्यंजन को जानेंगे कि द्वित्व व्यंजन कैसे बनते हैं और क्या होते हैं। तो अगर आप पहली बार इस चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम डालें वो आप तक पहुंच जाए। बहुत सारे वीडियो बन चुके हैं जो बिल्कुल एनसीईआरटी बेस हैं, तो आप अगर इस चैनल पे नए हैं तो उसे ज़रूर देख लीजिए, ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल सिद्ध होगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हुए चलते हैं, द्वित्व व्यंजन को देखते हैं कि द्वित्व व्यंजन किसे कहते हैं। तो दो समान व्यंजनों के मेल से बने व्यंजन द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं। द्वित्व जिस जैसे नाम में ही द्वित्व लिखा है, मतलब दो दो वर्णों का एक साथ जुट जाना है, यानी दो समान व्यंजनों के मेल से बने व्यंजन द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं। अब इसके उदाहरण कुछ देखते हैं तो का, ये आधा का है और ये पूरा का, तो ये क बन गया। तो ऐसे इससे मिलने वाले शब्द कौन-कौन से बनेंगे? तो पक्का बना, चक्का भी बन सकता है। क्या बन सकता है? चक्का, पक्का, चक्का, ऐसे शब्द बन सकते हैं। तो उदाहरण के लिए पक्का जैसे चक्का, ता आधा ता, ये आधा ता और ता पूरा ता, इससे कौन-कौन से शब्द बन सकते हैं? तो कुत्ता, और भी ऐसे शब्द बहुत सारे बन सकते हैं। चा और आधा चा और चा से कौन सा शब्द बनता है? तो सच्चा, कच्चा, इस तरह के शब्द बन जाएंगे। इसको हम क्या कहते हैं? इस तरह के शब्द जो होते हैं वे द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं। जैसे आधा चा और चा है तो वो चा बना, और इससे शब्द बनने वाला जो है वो है सच्चा। आधा ना और ना क्या बन गया? अन्न। अन्न बन सकता है। इसमें और भी बहुत सारे अन्न, पन्ना, इस तरह बहुत सारे शब्द बन सकते हैं। जा, जा आधा जा और पूरा जा मिलके छज्जा, सज्जा, इस तरह के शब्द बन सकते हैं। इसे, इसे कौन सा व्यंजन कहते हैं? तो द्वित्व व्यंजन कहते हैं। एक उदाहरण और है दा और आधा दा, दा आधा दा और दा, ये दोनों मिलके कौन से शब्द बनते हैं? कद्दू, दद्दू, इस तरह के शब्द बनते हैं। ये शब्द क्या कहलाते हैं? तो ये द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं, जो बिल्कुल आधा शब्द और पूरा शब्द दोनों एक ही शब्द हो, एक ही अक्षर हो, तो वो द्वित्व व्यंजन कहलाते हैं। अगर यह वीडियो आपको समझ में आया तो एक बार और देख लीजिए, फिर कभी भूलेंगे नहीं कि द्वित्व व्यंजन किसे कहते हैं। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।